नमस्कार। चलिए आज हम लोग Jugaadu Besty पर करेंगे फिर से एक खूबसूरत सा जुगाड़, और ये जुगाड़ होगा हमारे घर की साज सज्जा को लेके। त्योहारों का मौसम शुरू हो चुका है और इन ढेर सारे त्योहारों के बीच में जब दिवाली का त्यौहार आता है ना, तो दिवाली पे हर एक की एक दिली तमन्ना होती है कि अपने पूरे घर को इस तरह की फूलों की लड़ियों से या आर्टिफिशियल लड़ियों से सजा दें। पूरे घर को ताज़े ताज़े फूलों से सजाना तो मुमकिन नहीं हो पाता है, इतने महंगे फूल आते हैं, तो हम लोग क्या करते हैं कि बाज़ार से प्लास्टिक की लड़ियाँ खरीद के ना अपने घर को सजाते हैं। अब भाई हमारे घर में पहले से इतना ढेर सारा प्लास्टिक पड़ा होता है ना, तो अननेसेसरी का बाहर से ढेर सारा प्लास्टिक ला के और क्यों प्लास्टिक को बढ़ावा दें। अपने घर में जो प्लास्टिक है उसी को रीयूज करते हैं ना। चलिए कर लेंगे, पर उससे पहले वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल पे पहली बार आ रहे हैं तो चैनल का हिस्सा भी बनिए। सब कुछ हम लोग इसी तरह से मैनेज करते हैं और काम का वीडियो है तो सभी को शेयर ज़रूर करें, जिससे कि वो लोग भी अपने घर की पड़ी हुई ढेर सारी प्लास्टिक को इसी तरह से रीयूज कर सकें। ये देखिए आज हम लोग कुछ इस तरह के गेंदे के फूल बनाएंगे, लग रहे हैं ना बिल्कुल ओरिजिनल जैसे। चलिए अब गेंदे के फूल की लड़ियों के लिए हम लोग अगर येलो कलर की पन्नी चुनेंगे तो और भी खूबसूरत लगेंगे। अगर नहीं है आपके पास तो आपका जो दिल कर रहा है उस कलर की बना लीजिए। देखिए यहाँ पर ली हुई है मैंने अपनी दो येलो कलर की polythene, साथ ही साथ एक ये लिया हुआ मैंने ग्रीन कलर का। और ये ग्रीन कलर ना रेयरली मिलता है, बहुत कम मिलता है, तो मुझे जब भी इस कलर के polythene मिलते हैं ना तो मैं बहुत संभाल के रख देती हूँ, क्योंकि ये मेरा शौक़ अभी का नहीं है, दसियों साल पुराना है। तो मैं बीच-बीच में कुछ ना कुछ करती रहती हूँ, तो मेरे पास ये आसानी से मिल जाते हैं इधर उधर पड़े हुए। बस अब हमें क्या करना होगा, इन पन्नियों को हम लोग सफाई से थोड़ा सा काटेंगे। पन्नी आपकी थोड़ी सी मोटी भी होगी, पतली भी होगी, जैसी भी होगी चल जाएगी। बस कलर आप देख लें कि आपको किस कलर का बनाना है। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर ये कुछ मैं पट्टियाँ काट रही हूँ। अब ये पट्टियाँ काटते हुए ना आपको ये ख्याल रखना है कि आपको फूल बड़ा बनाना है या छोटा। पट्टी आप जितनी चौड़ी काटेंगे फूल आपका उतना बड़ा बनेगा, जितनी आ, सकरी काटेंगे उतना फूल छोटा बनेगा। तो फूल का साइज आप निर्धारित कर लें कि किस साइज़ का फूल चाहिए, उसी साइज़ की पट्टियाँ काट लें। ये देखिए, बस अब इनका क्या करना होगा, इन पट्टियों से हम लोग काटेंगे सर्कल। चाहे तो कुछ इस तरह से मोड़ के आप गोल गोल सर्कल अंदाजे से काट सकते हैं, पर फिर भी अगर आपको मुश्किल हो रही है तो आप कोई इस साइज का कोई ढक्कन, कटोरी, ग्लास कुछ भी लेके आसपास इस पे सर्कल बना लें। इससे क्या होगा कि आपको काटने में सहूलियत हो जाएगी थोड़ी सी।
है ना। बस साइज आप अपने हिसाब से देख लें या फिर आप एक काट के बना लें। आप अगर आपको लगता है कि साइज़ अच्छा है तो बाकी के उसी साइज़ से बना लें। ज़रूरी नहीं कि आप इकट्ठे सारे बना के रखें, फिर साइज़ आपको ना पसंद आए तो आपकी पन्नी यूँ ही वेस्ट हो जाए। ये देखिए कुछ इस तरह के गोल गोल सर्कल में काट के इकट्ठा कर लेती हूँ। <laughs> मेरा जो कि मैंने बहुत पहले बहुत ढेर सारे मैंने बनाए हुए हैं तो मेरा सब अंदाजे से ही काम हो जाता है। अब ये जो कटिंग है ना, ये आपको फेंकनी बिल्कुल नहीं है। ये कटिंग बहुत काम की है, इसको भी संभाल के मैं साइड में रख देती हूँ और अभी बताती हूँ कि इसका हम लोग क्या करेंगे। बस एक ये जो हमने गोल गोल सर्कल काटे, अब इन पे हमें ना किनारे किनारे से छोटे छोटे से हम लोग कट्स लगाएंगे। बीच का हिस्सा हमारा अलग नहीं होना चाहिए। और ये जो कट्स हम लगा रहे हैं तो ये भी थोड़ा सा गैप दे के कि जिससे ये इसी में जुड़े रहें, है ना। बस आसपास इसी तरह से आप घुमा घुमा के काटते जाएंगे। मैंने जितने भी सर्कल काटे इकट्ठे, पन्नी बहुत हल्की है तो सीजर की मदद से आराम से कट जाएगी। मैं इकट्ठे सारे काट रही हूँ। आपको अगर दिक्कत होती है तो आप थोड़े थोड़े से पीस ले लें और वो काट लें। ये देखिए, है ना, बीच वाला हिस्सा हमारा साबुत है और आसपास से ये मैंने इसमें कटिंग कर दी। इससे क्या होगा कि हमारा थोड़ा सा फूल का लुक आएगा। बस यहाँ पर अगर आप पेटल्स का शेप देना चाहते हैं तो वो भी दे सकते हैं, पर जो पतली पन्नियाँ होती हैं ना उसमें मुश्किल होता है, तो आप इसमें कोई पेटल्स बनाने की कोशिश ना करें, सिंपली इसी तरह से काटें। अब यहाँ पर ग्रीन कलर की जो पन्नी है उससे भी मैंने उसी साइज के सर्कल काट लिए। बस अब देखिए, अब ये जो हमने कटिंग रखी थी, फेंकने को मना किया था, अब इस कटिंग का काम शुरू होगा यहाँ पे। बस यहाँ पर आपको सिर्फ एक धागा चाहिए, बाकी सब कुछ हमारा होने वाला है फ्री में। बाकी एक सिंगल पैसे का सामान हमें नहीं ज़रूरत पड़ेगी, सब कुछ हमारा होने वाला है फ्री। अब यहाँ पर देखिए पन्नियाँ आठ ले सकते हैं आप, दस ले सकते हैं, आप बारह ले सकते हैं। जितनी पन्नियाँ आप लेंगे आपका फूल उतना मोटा बनेगा, उतना घना बनेगा। तो अगर आप दस पन्नियाँ भी लेंगे ना तो पर्याप्त है एक फूल के लिए। तो यहाँ पर बस आप देख लें कि आपको फूल कितना घना रखना है। बहुत ज़्यादा घना भी नहीं रखेंगे क्योंकि जो अभी आगे स्टेप हम लोग करने जा रहे हैं ना, तो आपने अगर इकट्ठे बहुत सारी पन्नियाँ ले ली तो ये वाला स्टेप आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। थोड़ा सा मैंने इसकी कटिंग ली, आ, थोड़ा सा यूँ कहें आपकी मूंग मूंगफली के दाने के बराबर जो कतरन हमारी पन्नी की थी वो ली, और देखिए इस तरह से नीचे वाली ग्रीन वाली पन्नी को हमने मोड़ के और यहाँ से देखिए हम लोग धागे से इसको कस के बांध देंगे। धागा आप इसमें मजबूती के साथ लपेटें और लास्ट में जो गांठ लगाएं वो भी मजबूती के साथ में, क्योंकि ये फूल ना हमारे वॉशेबल होते हैं, जब हमारे गंदे हो जाएंगे तो इनको हम लोग धुल भी सकते हैं। तो सब कुछ मजबूती से करना आपके लिए बहुत ज़रूरी है। ऐसा ना हो कि आपका काम टेम्परेरी हो, जब आप धुलें तो ये धागे खुल जाएं, फिर आप मुझे दोष देंगे कि मैंने धुले और धुलने के बाद आपके फूल खुल गए। तो मजबूती के साथ आपको बांधने हैं। देखिए ग्रीन वाली पन्नी को मैंने फिर इसको पलट लिया, ग्रीन वाली पन्नी का पोर्शन सारा नीचे चला गया। तो देखिए नीचे बिल्कुल ऐसे लुक आ गया जैसे हमारे गेंदे के फूल होते हैं। बस यहाँ पर नीचे से फिर हम लोग एक अपना धागा कस के बांध देंगे। ये देखिए, अब यहाँ पर फिर से हम लोग धागे की गांठ मजबूती से लगाएंगे। आप दो गांठ लगाएं, तीन गांठ लगाएं, बस धागा आपका खुलना नहीं चाहिए। अब जो एक्स्ट्रा पोर्शन है थोड़ा सा ये, वो अपना काट के आप निकाल सकते हैं। आपको लगता है कि लड़ियाँ इधर उधर थोड़ी सी ये पेटल्स बिखर रही हैं तो वो भी आप काट छाट के बराबर कर सकते हैं। चलिए एक और बना के दिखाती हूँ आपको। और ये जो आपने कटिंग करी ना, तो आप ये ध्यान दें कि यहाँ पर जो सर्कल है ये आपस में एक दूसरे से चिपके नहीं होना चाहिए। चिपके अगर होंगे तो ये जो फूल की पंखुड़ियाँ आप इधर उधर फैलाएंगे ना, तो अगर आपकी पन्नी एक दूसरे में चिपकी होगी तो फिर पंखुड़ियाँ आपकी अलग कैसे हो पाएंगी, उसी में चिपकी रहेंगी तो वो मज़ा नहीं आएगा जो आना चाहिए। ये देखिए, अब ये अच्छे से ना खोल देंगे ये सारी पंखुड़ियाँ, तो पंखुड़ियाँ सारी बिखर जाएंगी तो फूल आपका खिला खिला लगेगा। ये देखिए, है ना, कितना आसान और कितने खूबसूरत फूल। ये देखिए, इतने सारे मैंने दो पन्नियों से मेरे इतने फूल बन गए। पन्नियों का साइज़ आपने देखा था, बहुत छोटी छोटी सी पन्नी थी। तो मेरे ख्याल से अगर आप माला बनाना चाहते हैं तो दो पन्नियों में एक आपकी माला बन के तैयार हो जाएगी। बस आप चाहें तो इनको यूं ही अपना कहीं पर भी आप अपनी सजावट में इस्तेमाल कर सकते हैं, और चाहें तो इनकी माला बना लीजिए। लड़ियाँ बनाने का मूड है तो ढेर सारी अपनी लड़ियाँ बना लीजिए और सजा दीजिए जहाँ पर भी आपका दिल कर रहा है, है ना। इसी बहाने आपने देखिए कितनी ढेर सारी प्लास्टिक बचा ली, अपने घर को भी सजा लिया, ढेर सारी प्लास्टिक अपना रीयूज भी कर ली और नया प्लास्टिक आप अपने घर में लाए भी नहीं। तो वीडियो को शेयर करना तो बनता है, जिससे कि आपके साथ साथ और भी बहुत सारे लोग नई प्लास्टिक नहीं, अपनी पुरानी प्लास्टिक को ही रीयूज करें, अपने घर को सजाएं और एंजॉय करें। जल्दी मिलूंगी अगले वीडियो में। Thank you.